पीए मोधी ने हाल ही में अपने भाशन में पूरुप्रधान मंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंग के एक बयान का हवाला देते हुए कॉंग्रस को घेरा था जिस पर अब राज्यसबसांसर्थ कपिल सिब्बल की प्रतिकरी आई है क्या कुछ कहा कपिल सिब्बल ने यहां सुनिए मंत्री ने एक ऐसा भाशन दिया जिसे लगता है कि पहली चरण के जो मद्दान है उनके पक्ष में नहीं जा रहे उस भाशन के बाद मैं समझता हूँ कि इस देश के करोड़ों लोग निराश होंगे हमारे जो अल्प संख्यक यहां तब से रह रहे हैं वो गुस पैटी हैं एक तरफ तो आप राम मंदिर की बात करते हो वहां जाकर रुदगाटन करते हो राम की आचरणों की बात करते हो और दूसरी तरफ नफरत फैलाते हैं नफरत के घोड़े का दूला बनकर आप कभी हिंदोस्तान को बरकरार नहीं रख सकते हैं अभी हाली में कल की ही बात है कि प्रधान मंतिरी ने एक ऐसा भाशन दिया जिसे लगता है कि पहली चरण के जो मद्दान है उनके पक्ष में नहीं जा रहे है और उस बाशन के बात मैं समझता हूँ कि इस देश के करोड़ों लोग निराश होंगे क्यों निराश होंगे कि 1950 के बाद शायद ही ऐसे ऐसा बयान किसी प्रधान मंतिरी ने दिया होगा जो इशारा करता है कि हमारे जो अल्प संक्यक यहां तब से रह रहे हैं वो गुस पैटी हैं एक इस किसम की राजनीती है और किस किस किसम की संस्क्रिती है एक तरफ तो आप राम मंदिर की बात करते हो और दूसरी तरफ नफरत फैलाते हो कहांगे आपका सबका साथ कहांगे आपका सबका विकास और कहांगे आपका सबका विश्वास नफरत के घोड़े का दूला बनकर आप कभी हिंदोस्तान को बरकरार नहीं रख सकते मैं मुझे इस बात पे बहुत निराशा है क्योंकि हम प्रदान मंत्री के पद की इज़त करते हैं और जो भी उस पद पे बैठा हो उसकी इज़त करते हैं लेकिन जब प्रदान मंत्री इज़त के लायक न रहे तो जो भी बुद्धी जीवी लोग हैं इस देश में उनको आबाद उठानी चाहिए मैं कई बार कह चका हूँ कि मोहन भाकवत जी भी चुप है क्यों चुप है इस बियान के बाद का वो चुप रहेंगे हम आरेसस का विरोध करते हैं विरोध करते रहेंगे लेकिन मैं ये भी समझता हूँ कि आरेसस ने ये बातें मोधी जी को सिखा ही नहीं होगी ये आरेसस की भी संस्कृती नहीं है वो चुप चाप जो मरजी करें उस दिल इन फैक्ट मौन भागवजी ने भाषन दिया जिसने उन्होंने कहा कि सब को साथ लेकर चलना पड़ेगा और इनके परिवार ने भी ऐसी संस्कृती इनको दी नहीं होगी तो ये कहां से आई मोधी जी क्या देश से अलग हो गए उपर हो गए बात करते हैं संपत्ती की जो संपत्ती एक प्रतिशत लोगों के पास है आज के दिन चालीस प्रतिशत देश की संपत्ती एक प्रतिशत लोगों के पास है और आप भाषन दे रहे हो के महलाओं के जेवर, महलाओं के गहने वो संपत्ती कॉंग्रेस पार्टी विस्कोटियों को देगी टेरिरिस्ट को देगी